नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, railway group D exam की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर Nervous system के बारे में आज हम जानकारी करेंगे। दोस्तों, railway group D exam जो चल रहा है उसमें Nervous system से हर शिफ्ट में एक ना एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो इसीलिए हम आज Nervous system के बारे में जानकारी करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले शुरू करते हैं कि Nervous system, दोस्तों तंत्रिका तंत्र, मनुष्य का तंत्रिका तंत्र कितने भागों में विभाजित होता है? तीन भागों में विभाजित होता है। दोस्तों, मनुष्य का Nervous system जो है वो तीन भागों में विभाजित होता है। इसका पहला भाग होता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, और दूसरा होता है परिधीय तंत्रिका तंत्र, और तीसरा होता है स्वायत्त या स्वाधीन तंत्रिका तंत्र। दोस्तों, मनुष्य का तंत्रिका तंत्र कितने भागों में विभाजित होता है? तीन। उसके बाद आगे देखते हैं तो सबसे पहला हमारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र है। तो दोस्तों, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र वह भाग होता है जो संपूर्ण शरीर व स्वयं तंत्रिका तंत्र पर नियंत्रण करता है। दोस्तों, तंत्रिका तंत्र वह भाग होता है जो संपूर्ण शरीर और स्वयं तंत्रिका तंत्र पर नियंत्रण करता है। उसके बाद आगे है कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र दो भागों से मिलकर बनता है। उसमें पहला है मस्तिष्क और दूसरा है मेरुरज्जु। दोस्तों, railwaygroupd में मस्तिष्क से भी क्वेश्चन आ रहे हैं और मेरुरज्जु से भी आ रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तंत्रिका तंत्र में यही दो भाग हैं। तो तंत्र, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, दोस्तों तंत्रिका तंत्र तीन भागों से मिलकर बना है और उसमें केंद्रीय तंत्रिका तंत्र दो भागों से मिलकर बना होता है, जिसमें मस्तिष्क और मेरुरज्जु होता है। तो सबसे पहले हम मस्तिष्क के बारे में जानकारी करेंगे। दोस्तों, मस्तिष्क हमारा जो होता है वो साढ़े तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम वजन का होता है। इसका वजन, मस्तिष्क का वजन साढ़े तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम होता है। उसके बाद मस्तिष्क जो है वो अस्थियों के अस्थियों के खोल से घिरा रहता है और इस खोल को क्रेनियन कहा जाता है। इस खोल को क्रेनियन कहा जाता है और ये जो क्रेनियन होता है ये बाहरी भागों यानी बाहरी आघातों से बचाता है। उसके बाद आगे देखते हैं कि मस्तिष्क, हमारा मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित होता है। मस्तिष्क का वर्गीकरण पढ़ लेते हैं। मस्तिष्क का वर्गीकरण है कि मस्तिष्क जो है वो तीन भागों में विभाजित होता है, अग्र मस्तिष्क जिसे सेरेब्रम भी कहा जाता है, और मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। यानी मस्तिष्क तीन भागों में विभाजित होता है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। तो अग्र मस्तिष्क है वो दो भागों में विभाजित होता है, अग्र मस्तिष्क और डाई, डाइएनसेफेलान। डाइएनसेफेलान ये अग्र मस्तिष्क दो भागों में, यानी सेरेब्रम दो भागों में विभाजित होता है, सेरेब्रम और डाइएनसेफेलान में। और दोस्तों डाइएनसेफेलान है वो दो भागों में विभाजित होता है, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। तो दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है कि अग्र मस्तिष्क, अग्र मस्तिष्क को प्रमस्तिष्क भी कहा जाता है और इसे सेरेब्रम भी कहा जाता है। तो दोस्तों, दोस्तों क्वेश्चन आता है कि सेरेब्रम कितने भागों में विभाजित होता है। तो सीधा यही क्वेश्चन होता है कि सेरेब्रम कितने भागों में विभाजित होता है, तीन भागों में। तीन भाग कौन कौन से होते हैं सेरेब्रम के? पहला सेरेब्रम, दूसरा थैलेमस और तीसरा हाइपोथैलेमस। तो दोस्तों सेरेब्रम यानी अग्र मस्तिष्क या प्रम क्वेश्चन सीधा होता है कि प्रमस्तिष्क कितने भागों में विभाजित होता है, तो इसका आंसर होगा तीन। और ये तीन होते हैं सेरेब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। उसके बाद मध्य मस्तिष्क के बारे में जानकारी करते हैं। मध्य मस्तिष्क हमारा दो भागों में विभाजित होता है। पहला होता है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और दूसरा होता है सेरिब्रल पेंडिकल। पहला होता है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और दूसरा होता है सेरिब्रल पेंडिकल। और पश्चिम मस्तिष्क हमारा दो भागों में विभाजित होता है। पहला होता है सेरिबेलम और दूसरा होता है मेडुला ऑब्लांगेटा। दोस्तों पहला पश्चिम मस्तिष्क जो है वो दो भागों में विभाजित होता है। इसका, इसके दो भाग होते हैं सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा। यानी दोस्तों प्रमस्तिष्क तीन भागों में विभाजित होता है, सेरेब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। मध्य मस्तिष्क दो भागों में विभाजित होता है, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरिब्रल पेंडिकल। और उसके बाद पश्चिम मस्तिष्क हमारा दो भागों में विभाजित होता है, सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा। तो दोस्तों आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि मस्तिष्क के कार्य का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों ईईजी का, का मस्तिष्क के कार्य का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, ईईजी का। और हृदय के कार्य का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता, किया जाता है, ईसीजी का। उसके बाद आगे देखते हैं, तो आगे हम सेरेब्रम यानी प्रमस्तिष्क के जो भाग हैं उसके बारे में जानकारी करते हैं कि सेरेब्रम का क्या कार्य होता है। दोस्तों सेरेब्रम यह मस्तिष्क का सबसे विकसित होता है या मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग होता है सेरेब्रम। और यह बुद्धिमत्ता, स्मृति शक्ति और इच्छा शक्ति, ज्ञानवाणी व चिंतन का केंद्र होता है। सीधा पूछता है कि चिंतन का केंद्र या इच्छा शक्ति का केंद्र किसे कहते हैं, तो सेरेब्रम इसका आंसर होगा। और उसके बाद थैलेमस, थैलेमस का कार्य होता है यह दर्द, ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य करता है। दोस्तों थैलेमस ये दर्द और ठंडा गर्म को पहचानने का कार्य करता है। दोस्तों इसी क्लास में हम मस्तिष्क के बारे में पहले थ्योरी पढ़ेंगे और उसके बाद में इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करेंगे। तो क्लास को अंत तक जरूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आगे देखते हैं थैलेमस। थैलेमस जो होता है ये दर्द, ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य करता है। और हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस या अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होने वाले हार्मोन्स पर नियंत्रण करता है। दोस्तों यह हाइपोथैलेमस जो होता है वह अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होने वाले हार्मोन्स का नियंत्रण करता है। उसके बाद दोस्तों हमारा जो मध्य मस्तिष्क होता है, मध्य मस्तिष्क हमारा दो भागों में विभाजित होता है, जिसे कहते हैं कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना। कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना इसका कार्य होता है कि यह दृष्टि एवं श्रवण शक्ति पर नियंत्रण करता है। या दोस्तों कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है यह दृष्टि एवं श्रवण शक्ति पर नियंत्रण का केंद्र होता है। उसके बाद मध्य मस्तिष्क का दूसरा का भाग होता है सेरिब्रल पेंडिकल। इसके कार्य होते हैं, इसे क्रूरा सेरेब्री भी कहते हैं, इसे क्रूरा सेरेब्री भी कहते हैं। या मस्तिष्क के अन्य भागों को मेरुरज्जु से जोड़ता है। दोस्तों ये जो सेरिब्रल पेंडिकल होता है यह मस्तिष्क के अन्य भागों को मेरुरज्जु से जोड़ता है।
बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, इस चैप्टर से ग्रुप डी में हर शिफ्ट में एक ना एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बाद हम सेरिबल यानी जो पश्च मस्तिष्क के भाग होते हैं, दो भाग होते हैं, सेरिबल, सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा। तो सेरिबेलम के बारे में पहले जानकारी करते हैं। ये ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर नियंत्रण करता है और शरीर के संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है। दोस्तों सेरिब्रम प्रमस्तिष्क का भाग होता है और सेरिबेलम पश्च मस्तिष्क का भाग होता है। तो सेरिबेलम का कार्य होता है कि यह शरीर का संतुलन बनाए रखता है तथा ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर नियंत्रण करता है। उसके बाद मेडुला ऑब्लांगेटा। दोस्तों मेडुला ऑब्लांगेटा जो है ये हमारे शरीर का सबसे पीछे का भाग होता है। मेडुला ऑब्लांगेटा हमारे शरीर के सबसे पीछे का भाग होता है। दोस्तों इससे सीधा क्वेश्चन बनता है कि हमारे मस्तिष्क का पश्च भाग किसे कहा जाता है, तो इसका आंसर मेडुला ऑब्लांगेटा। अगर ऑप्शन में है तो ये होगा, नहीं तो सेरिबेलम होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग। दोस्तों मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग जो होता है वो सेरिब्रम होता है। सेरिब्रम दोस्तों सेरिब्रम जो है वो मस्तिष्क के किस भाग में पाया जाता है? प्रमस्तिष्क यानी अग्र, अग्र मस्तिष्क में पाया जाता है। अग्र मस्तिष्क, सेरिब्रम या प्रमस्तिष्क एक ही बात है। उसके बाद इससे बनने वाले हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों के बारे में जानकारी कर लेते हैं जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं और railway ग्रुप डी एग्जाम में लगातार पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों इस क्लास को पूरा जरूर देखिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है कि मानव शरीर के किस अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि मानव शरीर के किस अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन ए है हृदय, दूसरा है फेफड़ा, तीसरा मस्तिष्क और चौथा वृक्क है। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? मस्तिष्क। दोस्तों मानव मस्तिष्क का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है मानव शरीर के किस अंग की पुनर्निर्माण की क्षमता सबसे कम होती है? किस अंग, मानव के किस अंग की पुनर्निर्माण की क्षमता सबसे कम होती है? इसका भी आंसर क्या होगा? मस्तिष्क। दोस्तों मस्तिष्क की पुनर्निर्माण की क्षमता सबसे कम होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है मस्तिष्क के ऊपर पाई जाने वाली लेयर्स। दोस्तों मस्तिष्क के ऊपर जो लेयर्स पाई जाती है, जिसको अभी हमने आपको बताया था कि क्रेनिकल कहा जाता है, कौन सा द्रव्य भरा होता है? इस क्रेनिकल के अंदर कौन सा द्रव्य भरा, भरा होता है जो मस्तिष्क को बाहरी आघातों से बचाता है? इसको सेरेब्रोस्पाइनल द्रव्य कहा जाता है, सेरेब्रोस्पाइनल द्रव्य कहा जाता है। उसके बाद आग, आगे बढ़ते हैं, अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों ध्वनि की संवेदना, ध्वनि की संवेदना मानव मस्तिष्क में लगभग कितनी देर तक रहती है? ध्वनि की संवेदना मानव मस्तिष्क में लगभग कितनी देर तक रहती है? इसका ऑप्शन एक है एक सेकेंड, ऑप्शन बी है पाँच सेकेंड, ऑप्शन सी है जीरो पॉइंट एक सेकेंड और ऑप्शन डी है जीरो पॉइंट पाँच सेकेंड। तो दोस्तों इसका आंसर होगा जीरो पॉइंट एक सेकेंड, यानी ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि मानव शरीर के मांसपेशी की गतिविधि को कौन नियंत्रित करता है? दोस्तों मानव शरीर के मांसपेशी की गतिविधि को कौन नियंत्रित करता है? इसका आंसर होगा मोटर न्यूरॉन।
दोस्तों बहुत ध्यान से पढ़ना, ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और पिछली परीक्षाओं में भी पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क के अध्ययन को क्या कहते हैं? मस्तिष्क के अध्ययन को न्यूरोलॉजी कहते हैं। दोस्तों मस्तिष्क के अध्ययन को न्यूरोलॉजी कहते हैं। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है कि मस्तिष्क की सुरक्षा के लिए मस्तिष्क के ऊपर कितनी परतें होती हैं? दोस्तों मस्तिष्क की सुरक्षा के लिए मस्तिष्क के ऊपर कितनी परतें होती हैं? तीन। मस्तिष्क की सुरक्षा के लिए मस्तिष्क के ऊपर तीन परतें होती हैं। पहला होता है ड्यूरा मैटर, पहला होता है जो तीन परतें होती हैं उसमें सबसे पहला ड्यूरा मैटर, उसके बाद दूसरा होता है अरेक्नॉइड, अरेक्नॉइड और तीसरा होता है पाया मैटर, उसके बाद तीसरा होता है पाया मैटर। दोस्तों हमने आपको अभी बताया था कि मस्तिष्क जिन अस्थियों के खोल के अंदर रहता है, रहता है उसे क्रेनियन कहा जाता है, उसे क्रेनियम कहा जाता है। और इसके अंदर जो द्रव पदार्थ भरा होता है उसे क्या कहते, उसके बारे में भी हमने आपको बताया था कि इसके अंदर जो द्रव भरा रहता है उसको, उसको हम सेरेब्रोस्पाइनल द्रव्य कहते हैं। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है कि मस्तिष्क के अध्ययन को न्यूरोलॉजी कहते हैं, मस्तिष्क के अध्ययन को न्यूरोलॉजी कहते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा कि अग्र मस्तिष्क के तीन प्रकार कौन से हैं? हमने आपको बताया है कि अग्र मस्तिष्क के तीन भाग कौन होते हैं, सेरेब्रम यानी प्रमस्तिष्क और थैलेमस और हाइपोथैलेमस। अग्र मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, थैलेमस, हाइपोथैलेमस और सेरेब्रम या प्रमस्तिष्क। और मध्य मस्तिष्क के दो भाग होते हैं, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरिब्रल पेंडिकल। और पश्चिम मस्तिष्क के दो भाग होते हैं, सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा। तो दोस्तों आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है, मानव मस्तिष्क में चेतना शक्ति को कौन नियंत्रित करता है? दोस्तों मानव मस्तिष्क में चेतना शक्ति को कौन नियंत्रित करता है? सेरेब्रम। इसका आंसर होगा सेरेब्रम। मानव मस्तिष्क में चेतना की शक्ति को कौन नियंत्रित करता है? सेरेब्रम। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि मानव मस्तिष्क में स्मरण शक्ति को कौन नियंत्रित करता है? इसका भी आंसर क्या होगा? सेरेब्रम। यानी स्मरण शक्ति, चेतना शक्ति, इसको नियंत्रित करता है सेरेब्रम। सेरेब्रम मतलब प्रमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क या अग्र मस्तिष्क भी इसको कहते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि मानव मस्तिष्क में दर्द की अनुभूति किस हिस्से से होती है? दोस्तों मानव मस्तिष्क में दर्द की अनुभूति किस हिस्से से होती है? थैलेमस। और थैलेमस मस्तिष्क के किस अंग का भाग है? अग्र मस्तिष्क। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मानव मस्तिष्क में स्पर्श की सूचना, दर्द की अनुभूति तथा स्पर्श की सूचना किससे प्राप्त होती है? थैलेमस से। थैलेमस से दर्द की अनुभूति तथा स्पर्श की सूचना प्राप्त होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि मानव मस्तिष्क में तापमान को नियंत्रित कौन करता है? हमने आपको आप पहले ही पढ़ा चुके हैं कि मानव मस्तिष्क में ताप को नियंत्रित हाइपोथैलेमस करता है। हाइपोथैलेमस ये भी अग्र मस्तिष्क का ही एक भाग है और अग्र मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, सेरेब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भूख और प्यास को नियंत्रित कौन करता है? हाइपोथैलेमस। दोस्तों भूख और प्यास को नियंत्रित करता है हाइपोथैलेमस और तापमान को भी नियंत्रित कौन करता है? हाइपोथैलेमस। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि मानव मस्तिष्क के चारों ओर कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? दोस्तों ये क्वेश्चन अभी railwaygroupd में पूछा गया है कि मानव मस्तिष्क के चारों ओर कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? आठ। इसका आंसर होगा आठ। मानव मस्तिष्क के चारों ओर आठ हड्डियां पाई जाती हैं। उसके बाद हमारा दोस्तों, अगली क्लास में हम मेडुला मतलब मेरुरज्जु के बारे में जानकारी करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ये आपके railway ग्रुप डी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है और इससे लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट में। तो एक बार इस वीडियो को जरूर पूरा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले चैप्टर मेरुरज्जु में।